नमस्कार फ्रेंड्स वीजा टू एक्स्प्लोर में आपका स्वागत है मैं हूँ आपका होस्ट हरीश बाली आप जानते हैं हम गुजरात में सोराष्टर टूर कर रहे हैं इस समय हम राजकोट में और हम जा रहे हैं जुनागड रुकते रुकते साइट सींग करते हुए और लोकल फूड एक्स्प्लोर करते हुए हम पहुंचेंगे शाम को आठ या नो बज़ तक जुनागड आज दिन की शुरुवात हमारी दस बज़े हो रही है इस समय में अपने होटल के बाहर ही कड़ा हूँ केके होटल है जहां पर हम रात में रुके थे पारकिंग सामने ही है समान हम अलड़ी रख चुके हैं पहले चलके कोछ नाश्ता करते हैं नजदीक में ही एक एट्री है वाकिंग डिस्टेंस पर और उसके बाद हम आगे जुनागड को चलेंगे इस समय हम शरीहरी नमकीन पर पोअ खाने के लिए है मैंने अपने लिए एक पढ़ ले लिए यह पुलिट पोहा लेली है यह पोहा ना इंदोरी स्टाइल में तयार किया गया है इसका मतलब है इसमें मीठा नहीं है आपकी जानकारी के लिए इस सम्याम कोटीचा-चोग के यहां ही से हमारे को मिक 27 दिखाई दे रहा है मैंने कल भी आपको बताया था कि मिक 27 जो रिटायर हो गया है वो यहां पर पब्लिक विविंग के लिए रखा गया है चलिए पोहा टेस्ट करते हैं मेरे को याद है ज़ मैं इंदौर गया था तो वहां पर हमने देखा था पोहे फिर पोहे के ऊपर इस तरह से से शेव डालते हैं बुंदी डालते हैं प्याज होता है और जीरावन मसाला साथ में निम्बू होता है चलिए जी साइड देश्ट है हम यह तो नहीं बोल सकते कि एकदम इंदौरी पोहे जैसा है क्योंकि इंदौरी पोहा खाने के लिए तो इंदौरी जाना पड़ेगा लेकिन क्लोज मैच है वेरी गुड टेस्ट कुछ महीनों पुरानी बात है मैंने अपने घर में इंदौरी पोहा बनाया था उसकी पूर अच्छा लगा मेरको यहां पर इन्होंने काफी अच्छा बनाया एनी टाइम स्नाक और सुबा ब्रेकवास में आप देखी रहे हैं यहां पर काफी लोग खड़े हुए हम राजखोट से चले और 40 किलुमेटर का सफर करके गोंडल पहुँच चुके हैं यहां पर शिरी स्वामी नारायन जी का मंदिर है अंदर चलके दर्शन करते हैं और उसके बाद आपको इस्थान के बारे में जानकारी देते हैं मंदिर के अंदर जाकर हमने स्वामी नारायन जी और शिरी घंशाम महराज जी के दर्शन करें टेंपल का आर्किटेक्चर बहुत अच्छा है मंदिर में जब हम गर्भ घ्राय के अंदर गए और हमने ऊपर की ओर देखा तो बहुत खुबसूरत पेंटिंग्स देखने को मिली यहाँ पर आके काफी अच्छा लग रहा है यह पूरा कॉंपलेक्स काफी ज्यादा बढ़ा है और नीट एंड क्लीन है यहाँ पर बेस्मेंट में अक्षड डेरी है शिरी गुनातीतनन स्वामी जी की यह समाधी स्थली है यात्री यहाँ पर अक्षे डेरी के दर्शन करने दूर दूर से आते हैं, जब आप राजकोट आएंगे या राजकोट से आप जुनागड को जा रहे होंगे, तो आप भी यहाँ पर जरूर आईएगा, आपको काफी अच्छा लगेगा, अभी हमने दर्शन कर ली हैं, कुछ समय, अभी हम गोंडल में और रहेंगे, फिर आगे हम जुनागड को जाएंगे, श्री स्वामी नारण मंदिर से डेड़ किलोमेटर का सफर करके, इस समय हम नोलखा पैलेस आएं, इस जगा को दर्बार गड़ भी बोलते हैं, यहाँ पर पैलेस के स्टाफ हैं, इन्होंने हमें ये चार्ड दिखाए, जिसमें चार्जिस लिखे हुए है, पूरा पैलेस गोमने में एक से सवा घंटा लगता है, जिसका चार्ज है तीन सो बीस नीचे बोबाइल फोन से स्टिल फोटोग्राफी का चार्ज भी लिखा है 50 रुपीज और विडियोग्राफी का 200 रुपीज, इस समय तो जो गाइड है वो लंच करने हैं, क्योंकि लंच टाइम है, तो भाई सब कह रहे हैं कि हम आपको दिखा देते हैं पैलेस नस्दिक से उसके बाद यहां पर मुगल्स आए, फिर अंग्रेज आए, उसके बाद यहां पर सर भगवत सीन जी ने ये पैलेस बनाया, अब इसका नाम नवलखा क्यों पढ़ाई इन्होंने बताया, कि इसको बनाने में 9 रुपे खर्च हुए थे, इसकी वज़े से इस पैलेस का नाम परिवार के कुछ फोटोग्राफ्स, कुछ दिर पहले मैंने आपको बताया था, दर्बार गड यहां पर लिखा हुआ है, इन्होंने बताया कि यह जो टेबल है राजा, राजा यहां पर कुछ लिखा करते थे और उनका सामने आप पैन भी देख सकते हैं, very good, वहां साथ ही हाल में यहां पर लाइबरेरी है, इस जगह को देख के ऐसा वाक्य लग रहा है कि कम से कम 1.500-200 साल पुरानी यह किताबें हैं, और उपर अगर हम नजर मा रहे हैं, तो मेरे को यह फैन भी बहुत पुराना लग रहा है, कितने साल पुराना पंखा है, बताओ, 200-300 सा पुराना पंखा है, वा, क्या बात है, चलिए, उदर चलते हैं, इस सेक्षन में कुछ अंग्रेजों के स्टैचू, यहां पर आप फोटो देखो, हॉर्स विद् सिल्वर ओर्नमेंट्स, घोडे के ओपर जो काठी होती है न, वो सामने देखिए, चांदी की, अब जो प्रि रहते नहीं थे, यह जगह उनका administrative office था, तो उपर की ओर चलेंगे, सर भगवर सीन जी को मिलने, आगर कोई राजा आता था, तो वो यहीं पर बैठा करते थे सामने, साथ में जो राजा मिलने आ रहा है, उनका पूरा दरबार साथ आता था, और यहीं पर meeting हुआ करती थी, य मेरी बार-बार नजर उपर पंखोगी और पढ़ रही है, जैसे आपने बताए, 200-300 साल पुराने पंखे हैं, नाइस, अब ही हम एक और section में आए हैं, यहाँ पर हम पुराने बर्दन देख सकते हैं, इस तरफ weighing scale है, गोंडल की public ने राजा को सोने से तोला था, उसके बाद जो उसकी रुपी वैल्यू निकली, उतनी रुपी वैल्यू के राजा ने स्कूल, कॉलिज, हॉस्पिटल बनवाए, यहाँ पर कुछ इन्फोर्मेशन उसके बारे में लिखी हुई है, यहाँ पर यह नहीं में लेकिन जितनी हमें जानकारी है, इंडिया में underground electricity सबसे पहले गोंडल में आई, यह खास बात है इस जगा के बारे में, हम एक और सेक्षन में आये हैं, यहाँ पर आपको horse carriage देखने को मिलेंगे, यह सब मिलाके 10 से उपर रहेंगे, very good, कोई भी palace विजिट करो, तो सबसे अच्छा लगता है palace का architecture देखना, दूसरी चीज, किसी भी palace के top floor से जब आप नीचे की ओर देखते हैं, तो भी अच्छा लगता है, यहाँ पर top floor ज्यादा उंचा नहीं है, इस समय जैसे हम second floor पर खड़े हैं, और हम नीचे की ओर देख रहे हैं, हमने यह पूरा विजिट लगबग आदे हंटे में किया, अब आपको मैं कुछ distances के बारे मे वीरपूर 20 km, तो काईदे से तो हमको वीरपूर होते हुए जेदपूर जाना चाहिए, लेकिन जेदपूर में हम साड़ी देखना चाहते हैं, साड़ी का डाइंग का काम कैसा होता है, चार बजे के बाद यूनिट बंद हो जाती है, तो हम पहले यहाँ से जेदपूर चलत हम 10 मिनिट की दूरी पर इस समय विंटेज कार कलेक्शन देखने के लिए आये हैं, यहाँ पर अंदर नहीं जा सकते हैं, क्योंकि 9 बज़े से 12 बज़े तक और 3 बज़े से 6 बज़े तक कि इसके टाइमिंग्स भी साड़े बारा का टाइम है, यहाँ की कार कलेक्शन इस समय मैं आपको फोटोग्राफ के थुरू दिखा रहा हूं, मुझे किसी लोकल ने दिया है, इससे आप अंदाजा लगाए कि कार कलेक्शन कितनी ज्यादा जबरदस्त है, हम यहाँ पर नहीं रुकरे, क्योंकि अब भी अगर हम रुकेंगे, तो जुनागर पहुंचने में कारा जॉइन करते हैं, गोंडल में फायर ब्रिगेट के सामने सुरेश परोटा हाउस है, अभी हम यहाँ पर आए हैं, फर्स्ट फ्लोर में यहाँ चलके लंज करेंगे, दो डिश मंगाई है, एक तो सेव टमाटर और साथ में लेसुनिया आलू, यह आप देख रहे हैं पराठा, मैंने आके इनके किचन देखने के लिए गया था, तो पराठे को शेलो फ्राइए करते हैं, बेसिकलिक ग्याओं के आटे सही यह तयार हो रहा है, लेकिन इसको शे सबजी टेस्ट कर ले, सही है, मेरे को याद है, जब मैं राजस्तान गया था ना, तो वहां मैंने सेव टमाटर की सबजी जगा जगा खाई थी, लेकिन इसमें और राजस्तान की प्रेपरेशन में फरक ही है, यहाँ पर तीखा ज्यादा है, अच्छी प्रेपरेशन है, टेस्ट मेरे को काफी अलग लग रहा है, और ओवर आल कह सकने है, मज़दार है, जैसा नाम है, वैसा ही काम है, लेसुन का स्ट्रॉंग फ्लिवर है, तीखा ज्यादा है, जो हमने यहाँ पर भी नोटिस किया, क्योंकि काटिया वाड़ी फूड में, मिर्च ज्यादा रहती है, यह आकर हमें पता चल चुका है, तेल भी ज्यादा रहता है, यहाँ के फूड में, चलो इसको धिरे दरे फिनिश करते हैं, फिनिश करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ, कि इन्होंने टेबल पे तीन किसम के आचार भी दिये हूए है, लेसुन का आचार, खटा आचार और मीठा आचार, साथ में कुछ सैलेड भी है, और यहाँ आकर मेरे को एक और चीज पता चली है, इस रेस्टरांट की बात कर रहा हूँ, बारा बजए यह लोग ओपन करते ह अगर जो इन्होंने प्रिपरेशन करी है, आधा हंटा पहले फिनिश हो जाए तो धाई बजे ग्लोश कर देते हैं, तो और शाम के समय यहाँ पर फूड नहीं मिलता, और काफी पुराना जॉइंट है, मुझे यहाँ जो स्टाफ है वो बता रहे थे कि लगबग 40-45 साल से ज्यादा पुराना यह फूड जॉइंट है, फूड फिनिश करने के बाद मैं शिरिखंड का हूँगा लास्ट में, लो जी मीठे में शिरिखंड, अब सोचो, शिरिखंड में पैनेपल का सुआद कितना जबरदस्त है, लबली, हमारे साथ इस समय इस रेस्टरॉंट की ओनर है, इनको मैं बता रहा था कि आपका शिरिखंड मुझे बहुत सुआद लगा है, तो इन्होंने बताया कि जैसे आम तो पे दहीं का पाने निकाल के शिरिखंड बनाया जाता है, चीन ही डालते हैं, अब एक तो इन्होंने पैनेपल अड़ किया, तो उसका टेस्ट आता है, और दूसरा एक इंटरसिंग चीज़ बताई कि ये क्रीम भी इस्तमाल करते है शिरिखंड बनाने के लिए, भाई सब ये शिरिखंड का स्वादन बहुत काबिली तारीफ है, खाना आपका और अवरोल वाक्य बहुत अच्छा है और ये तो सबसे बढ़िया, धन्यवाद दो हम जेदपूर पहुंच चुके हैं, जैसा मैंने आपको कुछ दिर पहले भी बताया था कि जेदपूर में स्क्रीन प्रिंटिंग का काम होता है कफी लोग हैं जो साड़ि के सकाम में इन्टर्टली एंप्लोईड हैं इस समय हम यहां पर मार्केट में एक शौप हैं कल्यानी कैलेक्शन यहां पर आए हैं मैं हमारे साथ जो इस शौप की ओनर है तो हम आपके पास बंदेज का काम देखना चाहते हैं कुछ जानना भी चाहत और उसके बाद यहां आके आपका जो जो रेडी स्टॉक है उसके बाद देखते हैं रेडी स्टॉक दिखा दू और कैसे मैंनुफिक्चर होता है वो भी देखते हैं तो यहां से जाएंगे हमारे साथ इस हमें इस यूनिट के ओनर बबलु जी है बबलु जी आप से हम समयना चाते हैं स्क्रीन प्रिंटिंगा जो यहां पर काम होता है वो एक्जेक्टली होता कैसे है मदब आप स्टेपर एक बार एक्स्प्लें कर दीजिए बैसिकली यह ब्लिच कपड़ा आता है जो हम लोग प्रोसेस करके इसको यहां पर लाता है उसके बाद में यह एक्सके अपरेंग भी होती है बाद में थोडा घिला रहता है तो उपर सूखा देते हैं मैं यूख उसके बाद में पूरा कपड़ा जाता है सिलिकेट प्रोसेस में असके बाद में जाता है वाशिंग घाट पे और गाट के बाद में उसका within two or three days ये कमडिट हो के पेकिंग में चल अच्छा अपी बड़ा काम है बहुत बड़ा काम है और यहां पर एमरलब for example daily basis से लोग काम करते हैं and they will get around 200 to 250,000 people get everyday job अच्छा जो इस काम में directly involved directly involved lovely lovely great तो आपकी शॉप की तरफ चलते हैं और तो बांदनी की काम को जनते हैं ठीक है चलिए मैं मैम से समझ रहा था कि बांदनी का काम कैसे होता है अब आप देखिए यह जो है ना बांदा हुआ है इसी को बांदनी बोलते हैं तो अब यह बांदने का जो काम है यह लेडीज ना निजदीक में जो गाओं है महां की लेडीज अब यह साड़ी है जो इस समय हम आपको दिखा रहे हैं जो जो पोर्शन में ऐसे करके नॉट लगा देते हैं वहां रंग नहीं चड़ता यह अधीर कहारा हूं न तो जहां नॉट लगादेंगा रंग नहीं चड़ेगा बाकी अरिया में चड़ जाएगा तो ऐसा कभी एक जगह नॉट लगाते हैं फिर रंग चड़ाते पिर दुबारा नॉट लगाते हैं रंग चड़ाते हैं सिलसला दो कलर उस आ nessas उतनी बार उस पे नॉट लगेगी, तो ये साडी को अच्छे से खोल के देख सकते हैं, तो अभी साडी की लेंथ कितनी रहती है, साडे 5 मीटर, साडे 5 मीटर, अच्छा, अभी जैसे ये हमें चुन्नट से लग रहे हैं साडी में, तो इसके लिए क्या करना होगा, इसको इसक अब ये तो आप खोलने चाहिए, तो सारे नॉट्स आपके निकल जाएंगे, वाँ, अच्छा, अब देखो ये थोड़ी देर पहले हम इसको देख नहीं पा रहे थे, यहाँ पर नॉट्स थे, अब ये डिजाइन बन गया, ये जो साडी आप दिखा रहे हैं, इसकी क्या क कीमत है, ये 11,000 की है, इसकी क्या कॉस्ट है, सत्रा सो, तो इसकी क्या कॉस्ट है, तीन अजर, तो अब जो ये डिजाइन यहाँ पर दिख रहे हमें, ये खोलने से पहले यहाँ पर नॉट्स थी, एक, दो, तीन, चार, तो अगर गिन लें कम से कम, साथ आट सो नॉट्स, ए एक चीज़ बताईए, जेदपूर एरिया में कितनी लेडीज होंगी अंदाज में, जो इस काम को अपने घर से डिरेक्ली और इंडिरेक्ली करते हैं, बारासो से ज्यादा लेडीज होंगी, जो अपने घर से काम करते हैं, तो बांधनी में ड्रेस मेटीरियल भी है, ये बा पूरा बंदा हुआ है, अभी खोल के दिखाती हूँ, अच्छा, यानि बांधनी में जो ड्रेस मेटीरिल की आपके यहां पर शुरुवात है, वो थाउजन रुपीज से है, अब हम यहां से जा रहे हैं, बुद्धिस्ट गुफा, और वहां पहुंचने के लिए हमें लग अभग आदे गुटे में दुबारा जॉइन करते हैं, चीके माम, थैंक यू आपको. हम बुद्धिस्ट केव के एंट्री गेट तक पहुंच चुके हैं, यहां पर इस समय कोई भी टूरिस्ट नहीं है, काफी बड़ी सी पार्किंग बनी हुए, लेकिन खाली है पूरी पार्किंग, चलिए, यहां से अंदर केव के और चलते हैं. हम केव के पास पहुंच चुके हैं, हमारे साथ इस समय यहां के एक लोकल पर्सन है, भाई सब इस जगा का नाम क्या है? खंबालिदा गाउं के बहुत गुफा होके भाई. खंबालिदा गाउं है, जो यह एरिया लगता है, तो यहां टोटल कितने केव हैं? पंद्रा है, पंद्रा हमने सुना यह केव की खोज है वो 1958 में पीपी पंडिया जी नहीं की थी, जो एक नोन आर्केलोजिस्ट है, आइए जी, तो हमें आप केव दिखा सकते हैं? अच्छा, यह तो हजारों साल पूराने लग रहे हैं? तो यह अभी किसी को पता नहीं है कि यह कपके हैं, तो यहां पर किसी समय बुद्धिस्ट मौंक जो होते हैं, वो यहां पर प्रियर करते होंगे, रहते होंगे, पद्मा पाने और लकष और पाने को डोनों की केव से जुनी बहुत में, और अंदर एक तूप है भगवान का, तूप, तूप, वो माना जाता है, पद्मिश्टा करता है, मानसों, और तरण गुफ़ा वो है, एक गुफ़ा वो जुनागट जाती है, और टाने बन कर दीथी है, अंदर कोई खवाईगी आते हैं, आपका मतलब है यहां से गुफ़ा का रास्ता होते हुए, जुनागट में जाता है, अच्छा जी, अंदर आजल के देखें केफ, यह टूप है, टूप, स्टूप, और बंदिशा करता है, मानसों, विल्जर से, अच्छा परिक्रमा करते हैं, तो यह कितने पुराने केफ, इसके बारे में किसी को जानकारी नहीं है, तो जुनागट यहां से 30-40 किलोमेटर तो होगा, 35-30 किलोमेटर तो पक्का हुआ, जुनागट में उपर कोट है, और यह आपस में जॉइन था, अच्छो जी, और आप लोग क्या काम करते हैं, हम लोग आई यहां काम करते हैं, देख रहे करते हैं, सब ताप, सुपाई, सफाई, दोनों कोई करते हैं, यह बात अच्छी है, कि अभी हम यह नहां पर आएं, हालागि टूरिस्ट भी कम है, फिर भी साफ सफाई एक दम पर्फेक्ट है, तो आप लोग इसका ध्यान रखते हैं, वेरी गुट हम खोडल धाम पहुंच चुके हैं, बाहर की तरफ आप देख रहे हैं, काफी सारी दुकाने हैं, बहुत बड़ी पार्किंग बनी हुई है, चलिए, अंदर को चलते हैं यह जो स्थान है, अभी हाल में ही बना है, मेरे खियाल से तीन या चार साल हुएं, कोडल धाम को बने हुए, अगर आप पैदर जल के सामने तक नहीं जा सकते, तो यहां पर इनके पास ना, यह रिक्षा की सुविधा है, तो वो आपको यह राइट इंड साइड वरे रास् कवी चार साल पूरे हुए है, दो हजार सतना जैनवरी में, यहां पर जो राष्टर गान गाया गया, उस राष्टर गान का गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड में नाम है, आज से पहले बंगलादेश ऐसी कंट्री थी, यहां पर मैक्सिमम लोगों ने एक साथ मिलकर नाशनल एंथम गाया, लेकिन आज की तारीक में वो रेकॉर्ड इस जगा के पास है, एक्जेक्ट काउन तो नहीं पता कितने लोग थे जो राष्टर गाने में इन्वाल्व से जुन्हों ने एक ही समय पे गाया, लेकिन एक रफ एस्टिमेट के हिसाब से 5 लाग से राज है, उन्होंने ये टेंपल का निर्मान किया है, बहुत अच्छा लगा हमें यहां पर आके, अब हम यहां से वीरपूर की ओर जा रहे हैं हम वीरपूर पहुंच चुके हैं, यहां पर शिरी जलाराम बापा जी का मंदिर है, हमें यहां से सीधा 200-300 मीटर अंदर की और जाना है, चलिए, चलते हैं मैं टेंपल की ओर जाई रहा था, तो मैंने यह बुक स्टॉल देखा, यहां पर आप जलाराम बापा जी की तस्वीर देख सकते हैं, कवर पेज पे, मंदिर के अंदर फोटोग्राफी, वीडियोग्राफी अलाउड नहीं है, तो हम टेंपल के दर्शन आपको बाहर से ही कर करवाएंगे, अब भी हम जलाराम बापा जी के मंदिर के अंदर गए, हमने उनकी चरण पादुगा के बहुत खुबसूरत दर्शन करें, अंदर जाके मेरे को एक और चीज मानूम चली, थोड़ी पूरानी बात है, लेकिन यह समझ लीजे कि जलाराम बापा जी को भगवा पादान राम ने सादू के रूप में दर्शन दिये, और जाते जाते उनको एक डंडा और जोली भेंट के रूप में दिया, हमने उस डंडे और जोली के भी मंदिर के अंदर दर्शन करें, जैसे मैंने आपको बताया, यहाँ पर फोटोग्राफी वीडियोग्राफी कराना पड़ता है, तो वो लोग डिपोजेट कर लेते हैं, इस समय हम दर्शन करके बाहर आ चुके हैं, हमारे साथ यहाँ के स्थानीय रमेश भाई हैं, इनके हम शॉप में ही खड़े हैं, रमेश भाई हम जलाराम बापा जी के जीवन के बारे में आप से कुछ जानना चा पापा का एक माहमंत्र था, देने को टुकडा भला, लेने को हरी नाम, उसलिए यहाँ पर जुनागड और सोमनाथ के उपर जो साधू संत लोग जाते थे, तब भुखे लोग यहां से नहीं जाते थे, अनक्षेतर का प्रारम आज से 201 साल पेले किये, और उसके परिवार के पुझे जैसुखराम बापा ने एक निरने लिया, एहतियासिक निरने वो था, के बेट सोगाद और रोकल रकम का स्विकार ये मंदिर में अब नहीं होगा, केवल जलाराम बापा का दर्शन कर सकते हैं, और यहां जो मिलता है, वो महाप्रसाद लेकर आप जलाराम बापा क पहला मंदिर होगा, के वहाँ डोनेशन का स्विकार नहीं होता है, इतने फंड्स हैं कि आप अगले कितने सालों तक चल जाएगा, कितने, सो साल, बस साल तक चलेगा, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, जाही जलाराम, जब आप पार्किंग से टेंपल के और जा रहे हों कि आपको यहाँ पर लेमन सोटा जगा-जगा देखने को मिलेगा, यातरी आते हैं, दर्शन करते हैं, उसके बाद लेमन सोटा पीके आगे चलते हैं, मेरा भी मन नहीं है, यहाँ से नजदी के भी हम चल रहे हैं, आदा किलो मेटर के डिस्टेंस पर बहाँ चलके भोजन प आपको बहुत अच्छा लगेगा, अब हम यहाँ से जुनागड जाने को निकल रहे हैं, जुनागड यहाँ से एक घंटे का रास्ता है, डिस्टेंस अप्रोक्सिमेटली 50 किलो मेटर्स, आज का नाइट स्टें हमारा जुनागड में रहेगा फाइनली रात को साधे तस बजे हम जुनागड अपने होटल पहुंचे हैं, हमने चेक-इन किया है बाइक सूरज क्लब होटल में, जो रूम इस समय आप देख रहे हैं, इसका टैरिफ डबल उक्यूपेंसी में 2200 है, जिसमें कल का ब्रेकफास्ट इंगाड में इंक्लूड है, आज रात को यहीं रुकेंगे, कल दिन की शुरुबात थोड़ी सी लेट करेंगे, कल वोपर सो हम लोकल जुनागड घूमेंगे और उसके बाद आप देखेंगे, आगे चलकर हम सुराश्ट्र में अलग-अलग एरियास में जाएंगे, आज आपको यहीं प हाई दे रही हैं, लगबग 6,000 स्टेप हैं, बेस पॉइंट से उपर अमबाजी टेंपल जाने को, पता भी निचला कब सामने पहाड आ गया और हम एंड पॉइंट तक पहुंच नहीं वाले हैं टोटल नंबर ऑफ आइटम्स 35 है, अब कुछी जिसने मेरे को समझ ही नहीं आई, तो इसलिए मैंने यहां पर शुरू करने से पहले, जो यहां के रेस्टरांट के मैनेजर इनको बोला कि आप साथ ही बैठ जो, जिससे कुछ पूछना रहेगा तो आपसे पूछते रहेंग बुखो उसे कुछ एी, जो इसलिए नहीं носने से मेरे को समझ ही बैठ लख सथारांट रहेंगेत। झाल झाल